अगर आप एक नया flat buy करने की सोच रहे हैं पर कंफ्यूज है कि क्या-क्या पॉइंटर्स का आपको ध्यान रखना चाहिए अपने फ्लैट को बाय करने से पहले, या फिर आपके पास आज के दिन मल्टीपल ऑप्शंस अवेलेबल है और आप ये पता लगाना चाहते हैं कि इन सारे अवेलेबल ऑप्शन में से सबसे अच्छा फ्लैट आपके लिए कौन सा हो सकता है, तो आप एकदम परफेक्ट वीडियो पे आ चुके हो। आज के सिंगल वीडियो में हम 21 पॉइंट्स की चेकलिस्ट को डिस्कस करने वाले हैं जो आपको किसी भी फ्लैट को बाय करने से पहले हमेशा कंसिडर करना चाहिए। ये एकदम लेटेस्ट एंड अपडेटेड चेकलिस्ट है, तो अपने आप सीधा आप एक पेन और पेपर लेके बैठ जाइए, इस चेकलिस्ट को नोट डाउन कर लीजिए और आपको अपने फ्लैट के डिसीजन में काफी हेल्प मिलेगी, ये मैं आपको कमिटमेंट देता हूं। अब एक भी सेकंड वेस्ट करे बिना सीधे चलते हैं अपनी चेकलिस्ट के ऊपर और पॉइंट्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि आपको अपने बिल्डर के रिलेटेड काफी सारे पॉइंटर्स को चेक करना होता है। मेनली तीन पॉइंट्स होते हैं जिसमें मैं आपको समराइज करता हूं। सबसे पहले आपको यह चेक करना है कि क्या आपका बिल्डर प्रॉपरली रेरा पे रजिस्टर्ड है या फिर नहीं। अगर आपको रजिस्ट्रेशन चेक करना नहीं आता तो बहुत सिंपल सा प्रोसेस है, आपको अपनी स्टेट की रेरा की वेबसाइट पे जाना है, अपने बिल्डर से उसका रेरा रजिस्ट्रेशन नंबर लेना है, वेबसाइट पे जाके वहां पे रेरा रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना है, फिर जितनी भी डिटेल्स और डॉक्यूमेंट सबमिट करे होंगे अथॉरिटी को आपके बिल्डर ने, आपको सारे वहां पे दिख जाएंगे और सारी डिटेल्स मिल चुकी होगी। सेकेंड, आपको बिल्डर के रिलेटेड उसकी क्रेडिबिलिटी चेक करनी है कि भैया मार्केट में उसकी इमेज कैसी है, क्या मार्केट में उसको एक अच्छा आदमी माना जाता है, क्या मार्केट में उसकी पेमेंट की टर्म्स ठीक है या फिर नहीं, ये आपको जज करना पड़ेगा। एंड फाइनल पॉइंट ये होते हैं कि अगर आपके बिल्डर के एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट बने हुए हैं, वहां पे जाके आप चेकआउट करिए कि कैसे है वो प्रोजेक्ट, क्या वहां पे पांच साल पुराने प्रोजेक्ट में सीम की दिक्कत आ रही है, क्या पांच साल पुराने प्रोजेक्ट में जो भी लोग रह रहे हैं वो हैप्पी है या फिर नहीं, या फिर उन्हें बिल्डर के रिलेटेड काफी इश्यूज आते हैं, पता लगाने की कोशिश करिए। सबसे पहला आपकी चेकलिस्ट का पॉइंटर होता है बिल्डर से रिलेटेड। सेकंड होता है चेन ऑफ डॉक्यूमेंट्स। स्पेशली अगर आप थर्ड पार्टी से बाय कर रहे हो कोई भी प्रॉपर्टी या फिर फ्लैट, हमेशा उसके चेन ऑफ डॉक्यूमेंट को चेकआउट करिए कि सबसे पहले कौन सी पार्टी को ऑक्शन में मिला था या फिर कौन सी पार्टी ने सबसे पहले इनिशियली इस फ्लैट को बाय किया था, फिर किस बायर के पास गया, फिर किस बायर के पास गया। इस प्रॉपर चेन ऑफ डॉक्यूमेंट को आपको हमेशा चेक करना चाहिए, वरना कई बार क्या होता है, काफी सारी ऐसी प्रॉपर्टी होती है जिसमें कोई फैमिली डिस्प्यूट चल रहा होता है या फिर दो पार्टनर होते हैं और दो पार्टनर की जगह सिर्फ एक ही पार्टनर हमारे सामने आता है और उसको बेचने की कोशिश करता है गलत तरीके से और हम वहां पे फंसने के चांसेस होते हैं। इसलिए हमेशा चेन ऑफ डॉक्यूमेंट को चेक करिए। थर्ड पॉइंट होता है मैप के रिलेटेड। आपको मैप के रिलेटेड ये इंश्योर करना है कि आपकी जो प्रॉपर्टी बनी है, क्या उस प्रॉपर्टी बनी हुई प्रॉपर्टी का मैप गवर्नमेंट से अप्रूव्ड थे, प्लस जो मैप अप्रूव थे क्या वैसे का वैसे ही बिल्डिंग एक्चुअली बनी है या फिर नहीं बनी। तो हमेशा प्रॉपरली चेकआउट कर लीजिएगा कि सपोज करते हैं आपके मैप में एक प्रॉपर सेटबैक एरिया दे रखा था, क्या जब एक्चुअली बिल्डिंग बन के आई तो उसमें सेटबैक एरिया दिया हुआ है या फिर सेटबैक एरिया को इलीगली या फिर गलत तरीके से यूज करने की कोशिश करिए, चेकआउट करिए।
फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है फायर डिपार्टमेंट के अप्रूवल के रिलेटेड। स्पेशली अगर आपकी बिल्डिंग एक हाई राइज बिल्डिंग है, 25 फ्लोर्स के ऊपर की बिल्डिंग है, वहां पे तो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। हमेशा आपको एनओसी चाहिए, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए फायर डिपार्टमेंट की तरफ से। और अगर आपका बिल्डर कह रहा है कि नहीं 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 हम तो नहीं देंगे, हमारे पास कुछ भी ऐसा नहीं है, तो अगर आपको एक्चुअली उस फ्लैट में इंटरेस्ट है तो सीधा लोकल जो भी फायर डिपार्टमेंट है वहां पे जाके इंक्वायरी कर सकते हैं, वो आपको प्रॉपरली बता देंगे और डॉक्यूमेंट्स भी दे देंगे कि क्या एनओसी दी हुई है उस पर्टिकुलर बिल्डर को उस पर्टिकुलर बिल्डिंग के लिए या फिर नहीं। नेक्स्ट आता है हमारे सामने फिफ्थ पॉइंट, पॉल्यूशन डिपार्टमेंट से क्या आपकी बिल्डिंग अप्रूव्ड है या नहीं। काफी लोग कहते हैं आनंद की तो छोटा सा पॉइंट है, हमें क्या दिक्कत है। रिसेंट केस बताता हूं, जयपुर की ही एक बड़ी बिल्डिंग थी, काफी बड़ा बिल्डर भी था, पर क्योंकि वहां पे पॉल्यूशन डिपार्टमेंट का अप्रूवल नहीं था, अभी रिसेंटली नवंबर 2023 का केस है जहां पे उस बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन को बीच में रोक दिया था। काफी सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने उस कंस्ट्रक्शन फेज में इन्वेस्टमेंट कर दिया था उस बिल्डिंग में फ्लैट के लिए, अब वो परेशान हो रहे हैं। अब जब तक पॉल्यूशन डिपार्टमेंट की तरफ से कंप्लीट मैटर सॉल्व नहीं होगा, एनओसी नहीं मिलेगी, आगे कंस्ट्रक्शन ही स्टार्ट नहीं हो सकता। तो इस झमेले में आप ना फंसो, इसलिए हमेशा पहले ही चेक कर लीजिएगा। सिक्स्थ और सेवेंथ पॉइंट को मैं साथ में आपको बता देता हूं। पहले आता है कंप्लीशन सर्टिफिकेट, सेकंड आता है ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट। कंप्लीशन सर्टिफिकेट ये कहता है कि आपकी बिल्डिंग प्रॉपरली नॉर्म्स के अकॉर्डिंग बन चुकी है। ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट ये कहता है कि क्या आपकी बिल्डिंग सेफ है रहने के लिए। अगर बाय चांस आपकी बिल्डिंग में ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट नहीं है, उसमें कोई अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन हो रखा है, तो अथॉरिटीज कभी भी आके उस कंप्लीट बिल्डिंग को या तो बैन कर सकती है, या फिर आपको उसको निकाल सकती है, या फिर आपको आगे किसी भी प्रकार की दिक्कत, फॉर एग्जांपल कोर्ट कचहरी की दिक्कत आ सकती है। तो हमेशा इंश्योर कीजिएगा कि ऑक्यूपेंसी सर्टिफिकेट और कंप्लीशन सर्टिफिकेट प्रॉपरली आपके सामने आ जाए। एट्थ पॉइंट आता है कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट। देखिए क्या होता है, जो चार्टर्ड इंजीनियर होता है, जो मेन इंजीनियर है जिसने वो बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करा है, वो हमेशा एक कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट पे साइन करके देता है कि हाँ यार मेरे अकॉर्डिंग जितनी भी बिल्डिंग बनी है और जैसे भी बिल्डिंग बनी है ये अर्थक्वेक में प्रॉपरली सेफ रहेगी, इसमें जितनी भी सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स की जरूरत थी वो सारे इंश्योर हो चुकी है। नाइन्थ पॉइंट, आपको हमेशा लोन के रिलेटेड इंश्योर करना है कि अगर आपके बिल्डर ने उस कंप्लीट प्रॉपर्टी को बढ़ाने के लिए और बनाने के लिए किसी भी बैंक से लोन लिया था, क्या आपको फ्लैट दिया जा रहा है उससे पहले वो लोन क्लियर हो रहा है या फिर नहीं। हमेशा लोन क्लियर होना बेटर होता है। प्लस अगर आपको अबव दिए गए किसी भी पॉइंटर्स में, सपोज करते हैं अभी तक मैंने 9 पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करे, इन किसी भी पॉइंटर में दिक्कत है या कंफ्यूजन है, हमेशा अपनी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में एक छोटा सा लोन ले लीजिए। मैंने मान लिया कि आपने प्रॉपरली फाइनेंशियल प्लानिंग कर रखी है, आपने जो हमारा फाइनेंशियल प्लानिंग का कोर्स चल रहा है इस कंप्लीट सीरीज में ऑलरेडी जिसके वीडियोस अगर आपने चेकआउट नहीं करे तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएंगे। आपने प्रॉपरली फाइनेंशियल प्लानिंग की सीरीज देख रखी है, प्रॉपरली इंश्योर कर रखा है कि आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग हो जाए। फिर भी सपोज करते हैं आपका फ्लैट है 1 करोड़ का और आपको कोई भी लोन की रिक्वायरमेंट नहीं है, पर फिर भी 10 लाख रुपए का लोन ले लीजिए।
होता क्या है, जैसे आप बैंक से लोन लेते हो, बैंक बन जाता है आपके लिए थर्ड पार्टी ऑडिटर। उसका काम हो जाता है इंश्योर करना कि जिस भी फ्लैट के अगेंस्ट में वो लोन दे रहा है, क्या उसके सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर्ली हो रखे हैं या फिर नहीं। कई बार हमसे भी मिस हो जाता है या फिर हमें भी बिल्डर बेवकूफ बना जाता है, तो उसके लिए सबसे सिक्योर तरीका होता है बैंक से उसके अगेंस्ट में लोन ले लो। अगर लोन ले लिया तो बैंक अपने आप आपके लिए सारे डॉक्यूमेंट्स का इंश्योर कर देगी कि प्रॉपर्ली हो चुके हैं। ये छोटा पॉइंट है पर काफी इंपॉर्टेंट है। टेंथ इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या आपकी कंप्लीट बिल्डिंग की जो वन टाइम लीज होती है वो सोसाइटी पे करेगी, यानी कि आप लोग पे करोगे, या फिर बिल्डर पे करेगा? अगर बिल्डर पे कर रहा है तो क्या बिल्डर ने आठ साल की पे की है या फिर पूरी की पूरी एडिशनल दस साल? देखिए होता क्या, आठ साल की तो आपको पे करनी होती है, पर अभी रिसेंटली एक नया क्लॉज आया है कि आठ साल के साथ एडिशनल आप दो साल का और पे कर दोगे। हो सकता है कुछ जगह पे ये अलग रूल हो, पर अभी मैं आपको एक रफ आइडिया देने के लिए बता रहा हूं कि सपोज करते हैं आपने आठ साल की पे करी, प्लस यहां पे दो साल का एडिशनल आपने पे कर दिया, तो आपको फ्री होल्ड मिल जाता है। मतलब उस पे आने वाले समय में कभी भी आपको लीज पे नहीं करनी पड़ेगी। तो क्या आपके बिल्डर ने पूरी की पूरी फ्री होल्ड लीज ले रखी है या फिर आठ साल की लीज ले रखी है जिसके बाद आपको लीज पे करनी पड़ेगी? चेकआउट कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर फ्री होल्ड लीज है तो उस फ्लैट को मैं प्लस वन पॉइंट दे दूंगा और वो मेरी लिस्ट में थोड़ा सा ऊपर चले जाएगा। अभी तक के पहले दस पॉइंट तो मैंने आपको डॉक्यूमेंटेशन के रिलेटेड बताए थे। अब आने वाले ग्यारह पॉइंट्स ऐसे होंगे जिसका अगर आप इंश्योर करोगे तो आपको फ्लैट में जाने के बाद और रहने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बाय the वे, अगर आप फ्लैट के लिए या फिर प्रॉपर अपनी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग कराना चाहते हैं, फाइनेंशियल प्लानिंग कराना चाहते हैं, mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, प्रॉपरली हेल्थ या फिर Term Insurance लेना चाहते हैं, हमारी टीम की किसी भी प्रकार की कोई भी हेल्प की रिक्वायरमेंट है तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसको फिल कर दीजिएगा। विद इन सेवन डेज हमारी टीम आपको कनेक्ट कर देगी और आपको mutual fund डिस्ट्रीब्यूट करने में या फिर इंश्योरेंस प्लानिंग में या फिर किसी भी प्रकार की और भी आपकी क्वेरी होगी तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आपको सारी डिटेल्स और नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इलेवेंथ पॉइंट ये आता है कि क्या आपकी सोसाइटी में जिम, पूल, गार्डन और टेम्पल अंदर ही है या फिर नहीं। अगर है तो वो आपके लिए एडिशनल बेनिफिट होता है, नहीं होता तो वहां पे आपको थोड़ा सा और भी ऑप्शंस एक्सप्लोर करने की जरूरत हो जाती है। ट्वेल्थ पॉइंट, क्या आपकी बिल्डिंग में मिनी बाजार, सर्वेंट का रूम और क्लब हाउस है या फिर नहीं? क्लब हाउस बच्चों के और वाइफ्स के काफी काम आएगा, इवन आपको भी वीकेंड्स में काफी काम आ सकता है। प्लस अगर आप मेरे जैसे जैसे स्पोर्ट्स खेलना बहुत पसंद है तो रेगुलर बेसिस पे आपको भी काफी काम आएगा। अगर सर्वेंट रूम है, सपोज करते हैं आप आने वाले समय में बीवी प्लान करते हैं, वहां पे बेबी का आपको कोई हेल्पर की भी रिक्वायरमेंट है, क्या उस हेल्पर को आपको अपने फ्लैट में अकोमोडेट करना पड़ रहा है या फिर उस सर्वेंट की एक अलग फैसिलिटी अवेलेबल है? चेकआउट कर लीजिएगा, आने वाले समय में आपको काफी हेल्प मिल सकती है। थर्टीन पॉइंट, पार्किंग से रिलेटेड, क्या आपकी फ्लैट के अगेंस्ट में एक पार्किंग आपके लिए अलॉटेड है या फिर नहीं? अगर आपके पास दो कार है तो क्या दो पार्किंग अलॉटेड है, या फिर अगर आपको सेकंड पार्किंग बाय करनी पड़ रही है तो उसकी क्या कॉस्टिंग आ रही है, क्या उस कॉस्टिंग के अलावा भी कोई मेंटेनेंस कॉस्ट भी देनी पड़ती है या फिर नहीं? सपोज करते हैं आपका कोई गेस्ट आ गया बिल्डिंग में आपसे मिलने के लिए और उसे पार्किंग करने की जरूरत है बिल्डिंग के अंदर, तो क्या उसके लिए कोई गेस्ट पार्किंग अवेलेबल है या फिर नहीं? पॉइंट छोटा सा है पर चेकआउट कर लीजिएगा। फोर्टीन पॉइंट, हमें हमारी बिल्डिंग में हमेशा सिक्योरिटी गार्ड चाहिए ही चाहिए, स्पेशली अगर आप एक ऐसे पर्सन है जहां पे आप में से एक पार्टनर वर्क करता है और एक पार्टनर हमेशा घर पे रहता है, या फिर दोनों ही पार्टनर वर्क करते हैं और दोनों ही पार्टनर एकदम घर को छोड़ के बाहर निकल जाते हैं, तो सिक्योरिटी गार्ड होना हमेशा हमारे लिए एक एडिड बेनिफिट होता है। हम बिना सिक्योरिटी गार्ड वाली बिल्डिंग में जाएंगे नहीं। फिफ्टींथ पॉइंट, इलेक्ट्रिसिटी। क्या पूरी की पूरी बिल्डिंग का या फिर पूरी की पूरी सोसाइटी का सिंगल कनेक्शन से काम चलता है, या फिर हर एक फ्लैट के लिए एक सेपरेट कनेक्शन है, या फिर हर एक फ्लोर के लिए एक सेपरेट कनेक्शन है? हमेशा सेपरेट कनेक्शन होना बेटर होता है, वरना कई बार क्या होगा कि जो आपका केयर टेकर है या फिर जो आपका बिल्डर है उसने कभी भी कोई बिल पे नहीं किया और पूरी सोसाइटी की इलेक्ट्रिसिटी चल गई और आप परेशान हो रहे हो, या फिर आपके कुछ डिफॉल्टर्स आ गए किसी और के डिफॉल्ट की वजह से आपको परेशान होना पड़ रहा है, तो हमेशा सेपरेट इलेक्ट्रिसिटी लाइन होना इंपॉर्टेंट होता है। सिक्सटीन पॉइंट, आपकी बिल्डिंग कितना लोड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ले सकती है, क्या वहां पे ओवरलोड होने पे कितना फेलियर हो जाता है, और अगर पावर फेलियर हो जाता है तो क्या बैकअप पावर अवेलेबल है या फिर नहीं, चेक कर लीजिएगा। सेवनटीन्थ पॉइंट वाटर से रिलेटेड है और ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऐसे पॉइंट है जिसमें रियल लाइफ मैंने दिक्कतें देखी है, स्पेशली राजस्थान में दिक्कत देखी है, मुंबई में तो हद से ज्यादा दिक्कत देखी है इस पॉइंट के रिलेटेड। क्या आपकी सोसाइटी में या आपकी बिल्डिंग में प्रॉपर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है या नहीं? कुछ लोग बोलेंगे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से क्या फर्क पड़ जाएगा, हमारा तो सीधा बोरिंग का पानी आ रहा है या फिर हमारा सीधा डिपार्टमेंट का पानी आ रहा है। फर्क पड़ता है। अगर ट्रीटमेंट नहीं होता ना, आपने देखा होगा कि जैसी आपकी बिल्डिंग छह साल सात साल पुरानी हो जाती है, वहां पे एक काली सी सीनल आने लग जाती है अलग-अलग साइड में, एक स्मेल भी आने लग जाती है काफी सारी बिल्डिंग में। वो इसलिए होता है क्योंकि वहां पे प्रॉपर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट नहीं था। प्लस अगर आपकी काफी लंबी बिल्डिंग है, बड़ी बिल्डिंग है, बीस माले की बिल्डिंग है, क्या उसमें प्रेशर रिड्यूसिंग वॉल लगा हुआ है या नहीं? अच्छी बिल्डिंग में यूजुअली लगा रहेगा, वरना होता क्या है कि टॉप फ्लोर में तो आता है पानी एकदम शानदार, नीचे वाले फ्लोर पर जाते आते पानी तो आता नहीं है, हमें बूंदे लगा लगा के या फिर और टाइम पे यूज करना पड़ता है अगर हमें अच्छा पानी चाहिए है तो। इंश्योर कर दीजिएगा है या नहीं। अभी भी काफी सारी मुंबई की सोसाइटीज ऐसी है, बिल्डिंग्स ऐसी है जो डिसेंट बिल्डिंग है, पर वहां पर यह इशू आता है, इसलिए मैंने इस पॉइंट को स्पेशली इंश्योर किया है। फाइनली, क्या सेपरेट वाटर फैसिलिटी है? अगर सपोज करते हैं एक बड़ी बिल्डिंग है, एक बड़ी सोसाइटी है जिसमें दस पंद्रह बिल्डिंग है, क्या हर एक बिल्डिंग की सेपरेट वाटर फैसिलिटी है? अगर है तो वो बेटर है, अगर नहीं है तो हमें किसी भी एक पर्टिकुलर फ्लोर या फिर किसी भी एक पर्टिकुलर जने की दिक्कत की वजह से बाकी सबको भी दिक्कत आ सकती है, तो ध्यान रख लीजिएगा। एटीन्थ पॉइंट, ये एक ऐसा पॉइंट है जो हमारी इनिशियल लिस्ट आई थी दो ढाई साल पहले, उसमें नहीं था, पर अपडेटेड लिस्ट में मैंने आपके लिए ऐड किया है। किचन और बाथरूम की कभी भी वॉल शेयरिंग नहीं होनी चाहिए। अगर वो शेयरिंग वॉल है तो वहां पे आपको कई बार या तो सिलन की दिक्कत या फिर स्मेल की दिक्कत आ सकती है, तो इसको इंश्योर कीजिएगा। प्लस आपको यह भी इंश्योर करना है कि जो भी आप फ्लैट ले उसकी minimum floor to floor height नौ फीट की तो होनी ही चाहिए। अगर नौ फीट से कम है तो वो आपके लिए स्ट्रिक्ट नो हो जाता है, नौ फीट से ज्यादा है तो ऑब्वियसली हमें चलेगा।
नेक्स्ट हमारे सामने नाइनटीन पॉइंट आता है, क्या आपकी बिल्डिंग में proper fire fighting house, silt house, fire fighting instruments available है या फिर नहीं, चेक करने वाला पॉइंट है। ट्वेंटी पॉइंट आता है कि क्या आपकी बिल्डिंग में या फिर आपके फ्लैट में एसी का प्रोविजन है या नहीं है। काफी सारी बिल्डिंग में ऐसा होता है कि वहां पे एसी का प्रोविजन नहीं होता। फिर प्रोविजन ना होने की वजह से या तो हमारी जो बालकनी होती है वो पूरा का पूरा वेस्ट हो जाती है, जहां पे हम बालकनी को यूज नहीं कर पाते, जहां पे हमेशा पानी गिरा हुआ रहता है और कीचड़ हुआ हुआ रहता है। तो हमेशा एक प्रॉपर आपको चाहिए कि एसी का प्रोविजन फ्लैट में हुआ हुआ हो। Final and twenty first important point, by the way final point discuss करूं उससे पहले अगर आप Mutual Fund में हमारी टीम की कोई भी हेल्प चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन को या फिर पिन कमेंट को जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। क्या आपकी बिल्डिंग में प्रॉपर वेंटिलेशन है फॉर चिमनी? देखिए, जो किचन की चिमनी होती है और वेंट कनेक्शन होता है वो प्रॉपर होना चाहिए, प्रॉपर एग्जॉस्ट होना चाहिए। काफी ज्यादा बिल्डिंग में ऐसा भी हमने देखा है कि वहां पे एक बीम आ जाता है बिटवीन चिमनी एंड वेंट, और अगर वो बीम आ गया तो या तो वो एकदम खराब सा एक और सा पॉइंट आपको दिखेगा जैसे आप अपनी खिड़की के बाहर देखोगे, या फिर आपको काफी दिक्कत भी आ सकती है। हो सकता है कि कई बार क्या होता है बड़ी स्लैब आ जाती है, स्लैब आने की वजह से प्रॉपरली धुआं बाहर नहीं जा पाता और हमें इंटरनली फ्लैट के अंदर कुछ एयर की रिलेटेड दिक्कत आती है कि यार एयर क्वालिटी हमारे फ्लैट के अंदर थोड़ी खराब सी लगती है और हमें थोड़ा सा स्मोक सा आता है, स्पेशली अगर आप चिमनी को यूज करने वाली चीज को यूज करते हैं। आई होप ये सारे 21 पॉइंट्स की चेकलिस्ट आपको काम आएगी। ये एकदम अपडेटेड चेकलिस्ट है, तो जब भी आप फ्लैट लेने की बात करें या फिर अगर आपके घर में भी कोई फ्लैट लेने की बात कर रहा है या फिर आपका दोस्त है जिसे इस चेकलिस्ट की हेल्प हो सकती है, तो उसके बाद इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। ये एक ऐसा वीडियो है जो आपको आने वाले समय में भी काम आने वाला है, तो जरूरत पड़े तो अपने एक रिकॉर्ड में इस वीडियो को रख लीजिएगा। Happy learning and I will see you very soon. I hope आपको इस कंप्लीट फाइनेंशियल प्लानिंग की सीरीज में मजा आ रहा होगा। अभी तक हमने बेसिक फाइनेंशियल प्लानिंग करना सीख लिया, Health Insurance सीख लिया, टाइम वैल्यू ऑफ मनी सीख लिया, Term Insurance सीख लिया, फ्लैट एंड प्रॉपर्टी के रिलेटेड आपके सारे डाउट्स कवर कर लिए हैं। अब धीरे-धीरे हम इन्वेस्टमेंट वाले पॉइंट्स को किस तरीके से नेटवर्थ को कैलकुलेट करते हैं, हर एक पॉइंट को कवर करेंगे। किसी भी पेड ऐसा कोर्स जो आपको Personal Finance में बेचा जाता है उससे अच्छा ये फ्री कोर्स होने वाला है। तो अगर आपने अभी तक एग्जिस्टिंग वीडियोस को चेकआउट नहीं किया तो चेकआउट कर लीजिएगा। Happy learning and I will see you very soon.